गुड इवनिंग फ्रेंड्स, क्या हाल चाल सभी के? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो E P F O double S O का notification आ गया है। जैसे कि मैंने अभी दोपहर दिन के टाइम एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपसे कहा था कि exam pattern SSC वाला होगा, क्योंकि जो कंडक्टिंग एग्ज़ाम कंडक्टिंग जो एजेंसी है, बॉडी है, वो एनटीए है। एनटीए आपके एसएससी और बाकी जो बहुत सारे स्टेट लेवल एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाती है, और वही हुआ, notification आ गया है। एक सिंगल एग्ज़ाम इन्होंने रखा है, फेज़ वन। फेज़ टू आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, डेटा एंट्री स्किल टेस्ट है आपका, जिसमें टाइपिंग वगैरह रहेगी। अब बैंक एग्ज़ाम्स की जो एक्सक्लूसिवली बच्चे तैयारी करते हैं उनको मैं सजेस्ट करूँगा इसकी तैयारी, इसके लिए फॉर्म मत भरना, क्योंकि ये SSC pattern पे ही रहेगा। इसका जो रीजनिंग है, जो क्वांट्स है, जो इसमें जनरल अवेयरनेस या जनरल नॉलेज है, ये सब के सब एसएससी वाले रहेंगे। इसमें इन्होंने कंप्यूटर लिटरेसी भी डाला है, दस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के। आजकल एसएससी में भी कंप्यूटर पूछने लग गए हैं, तो उसी टाइप के सवाल रहेंगे इधर भी। मेन इशू ये है कि यार वो जनरल अवेयरनेस या जनरल नॉलेज वाला काफ़ी डाइग्रेस कर जाता है, काफ़ी अलग निकल जाता है। इवन रीजनिंग वाला और क्वांट्स वाला भी काफ़ी चीज़ें ऐड ऑन हो जाती है, डिफरेंट हो जाती है। ऐड ऑन तो नहीं बोलूँगा मैं, काफ़ी चीज़ें डिफरेंट हो जाती है, तो वो अपनी जो मेन प्रिपरेशन है उससे दूर लेकर जाएगा। बाकी जो बच्चे एसएससी सीजीएल वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे थे, उसके लिए तैयारी कर रखी है उन्होंने, या फिर इस तरह के एग्ज़ाम साथ में भरते हैं, वो इस फॉर्म को ज़रूर भरें। अच्छी पोस्ट है यार, और <clears throat> vacancies भी इन्होंने अच्छी खासी निकाली है। बस अफसोस इसी बात का है कि एनटीए ने इस बार एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया, ना कि आईबीपीएस ने। आईबीपीएस करवाता तो सब लोगों के लिए बहुत अच्छी बात होती, बट क्या कर सकते हैं अब, कुछ बोलना मैं चाहता नहीं हूँ, अच्छा नहीं होगा, है ना। तो जो बच्चे एसएससी का भी साथ में भरते हैं और करते हैं वो इसका भर सकते हैं, क्योंकि जॉब बहुत अच्छा है, सैलरी बड़ी अच्छी है, रेपुटेटेड जॉब है, स्टेबल लाइफ रहेगी, वर्क और लाइफ में बढ़िया बैलेंस भी आप बिठा सकते हो, थोड़ा रिलैक्स जॉब है, साथ में तैयारी वगैरह करनी हो वो भी कर सकते हो। भाई notification का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप जाके चेक कर लीजिएगा। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि SSC pattern पे जा रहा है और एसएससी वगैरह और इन सब एग्ज़ाम्स की मैं ना ही चर्चा करता हूँ ना मैं तैयारी करवाता हूँ। बैंक वाला रहता तो अपने पूरी डिटेल्स वगैरह बात करते, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं है। अब बैंक एक्सक्लूसिव वाले जितने भी बच्चे उनसे रिक्वेस्ट रहेगी कि ये फॉर्म ना भरें, अननेसेसरी प्रिपरेशन से दूर जाएंगे। जो साथ में करते आए हैं, जिन्होंने अभी एसएससी सीजीएल भी भराते हैं या बाकी साथ में करते हैं, वो ये फॉर्म ज़रूर ज़रूर भरें। ठीक है जी, now that's all for today session, take care.